C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ बासठ, पाठ पंद्रह, आनंदमयी कविता, शीर्षक किसान। नहीं हुआ है अभी सवेरा, पूरब की लाली पहचान, चिड़ियों के जगने से पहले खाट छोड़ उठ गया किसान। खिला पिला कर बैलों को ले, करने चला खेत पर काम, नहीं कभी त्योहार न छुट्टी, उसको नहीं कभी आराम। गरम गरम लू चलती सनसन, धरती जलती तवे समान, तब भी करता काम खेत पर, बिना किए आराम किसान। इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र पृष्ठ के दाईं ओर ऊपर दिखाया गया है, जिसमें सुबह-सुबह खाट छोड़कर नींद से जागा किसान दिखाया गया है। दूसरा चित्र पृष्ठ के बीच में बाईं ओर बनाया गया है, जिसमें दो बैल और उनके साथ में अपना हल लेकर खेत की ओर जाते हुए किसान को दिखाया गया है। तीसरा चित्र दाईं ओर नीचे दिखाया गया है, जिसमें एक किसान को अपने बैलों के साथ खेत को जोतते हुए दिखाया गया है। पीछे सूरज की गर्म रोशनी दिखाई गई है। पृष्ठ तिरसठ। बादल गरज रहे गड़गड़ गड़, बिजली चमक रही चमचम, मूसलाधार बरसता पानी, जरा न रुकता लेता दम। हाथ पांव ठिठुरे जाते हैं, घर से बाहर निकले कौन, फिर भी आग जला खेतों की, रखवाली करता वह मौन। है किसान को चैन कहाँ, वह करता रहता हरदम काम, सोचा नहीं कभी भी उसने, घर पर रह करना आराम। लेखक सत्यनारायण लाल। इस पृष्ठ पर तीन चित्र बनाए गए हैं। पहला चित्र बाईं ओर ऊपर बनाया गया है, जिसमें एक किसान मूसलाधार बारिश के बीच भी अपने खेत में बैलों के साथ हल जोत रहा है। दूसरा चित्र खेत में रात्रि का चित्र है, जो पृष्ठ के बीच में दाईं ओर बनाया गया है। ठंड पड़ रही है, किसान ठिठुर रहा है और वो आग जलाकर ताप रहा है।
तीसरा चित्र पृष्ठ में बाईं ओर नीचे दिखाया गया है। इसमें किसान अपनी फ़सल को काटता हुआ नज़र आ रहा है। पृष्ठ चौसठ।
बातचीत के लिए। एक, क्या आपके परिवार में कोई किसान है? वे दिन में क्या-क्या काम करते हैं? दो, क्या आप कभी खेत में गए हैं? वहाँ क्या-क्या दिखाई देता है? तीन, आपको कौन सा काम करना सबसे अच्छा लगता है? चार, लू चलने का पता आपको कैसे लगता है? पाँच, चिड़ियों को भगाने के लिए खेत में क्या लगाया जाता है? अपनी भाषा में उसका नाम बताइए। छह, आपको किसान की सबसे अच्छी बात क्या लगती है? सोचिए और लिखिए। एक, खेत में उगने वाली कुछ वस्तुओं के नाम लिखिए। दो, ठंड से बचने के लिए आप किन-किन वस्तुओं का प्रयोग करते हैं, उनके नाम लिखिए।
पृष्ठ पैंसठ।
शब्दों का खेल। इस कविता में सन सन, गड़ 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 और चमचम जैसे शब्द आए हैं। ऐसे ही अपनी पसंद के कुछ और शब्द बनाइए और कविता पूरी कीजिए। यहाँ पर दो चौकोर दिए गए हैं, जिनमें लिखा है, हवा चलती सन सन, पत्ते उड़ते रिक्त स्थान, बादल गरजते गड़ गड़ गड़, बिजली चमकती चमचम। दूसरे चौकोर में लिखा है, बारिश होती रिक्त स्थान, ओले बरसते रिक्त स्थान, सब शांत हो जाता रिक्त स्थान, फिर सूरज चमकता रिक्त स्थान। आइए कुछ बनाएँ। यह बाघ बचाओ का पोस्टर है। बिंदुओं को मिलाकर पोस्टर को पूरा कीजिए और एक संदेश लिखिए। यहाँ पर एक बाघ का चित्र दिया गया है और उसके ऊपर लिखा है, बाघ बचाओ, और पीछे पृथ्वी ग्रह को दिखाया गया है। हमारे पृथ्वी ग्रह से बाघ निरंतर कम होते जा रहे हैं, जिन्हें बचाने की सख्त जरूरत है। दिए गए बिंदुओं को मिलाकर बाघ का चित्र पूरा कीजिए।
पृष्ठ छियासठ।
चित्रकारी और लेखन। कप्पू एक भूरे रंग का कुत्ता है, जो एक खेत में रहता है। चित्र पूरा कीजिए और कप्पू की दिनचर्या के बारे में लिखिए। यहाँ पर चार चित्र दिए गए हैं, जिनमें कप्पू नाम का भूरे रंग का कुत्ता दिख रहा है। वो सारे दिन में क्या-क्या करता है, ये भी साफ़ नज़र आ रहा है। मगर कप्पू की दिनचर्या का क्रम अधूरा है, क्योंकि तीसरा और छठा चौकोर खाली है, जिसमें आपने कप्पू का चित्र बनाकर उसकी दिनचर्या को पूरा करना है। एक, कप्पू सुबह उठकर सबसे पहले रिक्त स्थान, यानी वो सुबह उठकर सबसे पहले क्या करता है, ये बताइए। चित्र देखकर दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए। दो, फिर वह किसान के साथ रिक्त स्थान। तीन, थोड़ी देर बाद कप्पू रिक्त स्थान। चार, खाना खाने के बाद कप्पू कुछ देर के लिए रिक्त स्थान। क्या करता है कप्पू खाना खाने के बाद? वो इस दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए। पाँच, शाम को कप्पू रिक्त स्थान। छह, सोने से पहले कप्पू रिक्त स्थान। और ऐसे ही कप्पू का दिन बीत जाता है। जाने कप्पू कल क्या करेगा।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.